Hello friend, welcome back to my YouTube channel technical Raza cool. आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। हमारे सामने ये देखिए सैमसंग की सेमी ऑटोमेटिक मशीन है जो कि कस्टमर बता रहा है इसमें बहुत ही तेज़ आवाज़ सी आ रही है और ड्रम की बैलेंसिंग की प्रॉब्लम है। तो ये इसकी हम पूरे आपको Solution देंगे और इसके बारे में बताएंगे आखिर इसमें क्या प्रॉब्लम है।
फ्रेंड्स देखिए, हम अब सबसे पहले इसका जो ढक्कन होता है उसे हम खोल लेंगे जो कि स्पिन ड्रम के ऊपर होता है। और फ्रेंड्स हम आपको पूरी जानकारी देंगे कि इसमें आखिर क्यों प्रॉब्लम आ रही है और क्यों आवाज़ आ रही है। फ्रेंड्स देखिए, अब ये हमारा जो ढक्कन है वो खुल चुका है।
फ्रेंड्स इसकी बेस खोलने के बाद हम इसके नीचे के जो उसके लेग होते हैं उसको हम हाथों से पुश करेंगे और बाहर की तरफ निकाल देंगे। ये अंदर की तरफ से पुश करेंगे और ये हमारी जो है मोटर पीछे की तरफ से निकल जाएगी। इसे अंदर की तरफ पुश करना होता है।
और फ्रेंड्स देखिए, हमने इस मोटर को भी इसकी पेंचों द्वारा खोल के अलग कर लिया है और इसके वायरिंग वगैरह हमने बीच से ही कट कर दी है। कलर बाय कलर हमें लगा देना है ये मोटर। और ये देखिए, इसकी वायरिंग को हमने अलग कर दिया है, कलर बाय कलर लगाना है अब इसे। इसके लेगों को हमने दूर कर दिया है जो कि ये पुराने थे और इसमें जो ये टूटने की वजह से इसमें बहुत ही तेज़ी से आवाज़ आ रही थी, इसकी बैलेंसिंग नहीं बन पा रही थी। अब इसे हटा के हम दूसरे नए जो हैं इसके लेग उसे हम इंस्टॉल करेंगे। ये इसके सैमसंग के लेग है जो कि हम इस मोटर में लगाएंगे। ये थोड़े गंदे से हो रहे हैं क्योंकि हमारे हाथ वगैरह काम करते समय गंदे हो जाते हैं। अब हम इसे लगाएंगे। सबसे पहले हम इसके दोनों लॉक होते हैं ऊपर के, उस लॉक पे इस मोटर को खड़ा कर देंगे। फ्रेंड्स अब हम इसके पेंच लगाएंगे। इन पेचों को, तीनों पेचों को बहुत ही टाइटली कस देना है स्क्रू ड्राइवर ड्राइवर की मदद से। और फ्रेंड्स हमारी वीडियो को आप ऐसे ही देखते रहिए और हमारी वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम आपके सामने रोज़ एक न एक नए टॉपिक पर आपके लिए वीडियो अपलोड करते रहेंगे और हमें अपना ऐसे ही प्यार देते रहें। आप भी हमें रोज़ ना रोज़ एक टॉपिक दे सकते हैं, अपने कमेंट बॉक्स में आप लिख दीजिए और हम आपके लिए उसी टॉपिक पे वीडियो अपलोड करते रहेंगे। तीनों स्क्रू को टाइट करने के बाद अब हमने ये फिक्स कर दी है बिल्कुल इसके लेग। अब हम लेग को फिक्स करेंगे इसकी बॉडी में। देखिए इसके जो ये होल दिख रहे हैं आपको, इसी में इसके सारे जो लॉक होते हैं लेग के, उसी को हम फिक्स कर देंगे और टाइटली अंदर की तरफ पुश करेंगे। फ्रेंड्स इसे बहुत ही तेज़ी से पुश करना है जो कि ये इसके सारे जो लॉक हैं वो नीचे की तरफ लग जाएं। और फ्रेंड्स देखिए अब ये हमारी मोटर लग चुकी है। अब हम इसकी जो नीचे की बॉडी है उस नीचे बॉडी तरफ भी तीनों स्क्रूओं को अच्छे से टाइट कर देंगे।
फ्रेंड्स, ये देखिए हमारे तीनों जो पेंच हैं वो अच्छे से टाइट हो चुके हैं। अब हम इसकी जो बॉडी होती है ऊपर की, उसे हम लगा देंगे। ये देखिए हमारी बॉडी भी फिक्स हो चुकी है और इसके ड्रम को हम अंदर ठीक से लगा देंगे।
फ्रेंड्स, इसका ड्रम लगाने के बाद देखिए अब हम मोटर चलाएंगे और इसमें देखिए अब कोई भी आवाज़ नहीं आएगी। देखिए हमारी मशीन चल रही है पर आवाज़ नहीं आ रही है। अब ये इसकी बैलेंसिंग बन चुकी है। फ्रेंड्स, अब हम इसके जो ऊपर का ढक्कन था उसे लगाएंगे। ये लॉक इसके अंदर के लिए फिक्स करना है और ये आगे के तीन लॉक को हम अंदर की तरफ पुश करेंगे और ये हमारा ढक्कन नीचे की तरफ बैठ जाएगा और ये फिक्स हो जाएगा अच्छे से। ये देखिए फिक्स हो चुका है। अब हम इसके जो बैक पैनल होता है, बैक ढक्कन, उसे भी हम फिक्स कर देंगे। सो प्लीज़ गाइस, हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना ऐसे ही प्यार देते रहें।